हम लोगों ने जो लास्ट क्लास में टॉपिक पढ़ा था वो आप लोगों का कॉन्जुगेशन था। तो कॉन्जुगेशन किस तरीके से करते हैं और कॉन्जुगेशन के क्या नियम हैं, ये सारी चीज़ें हम लोग ऑलरेडी जान चुके थे। आज हम लोगों को जो नया टॉपिक स्टार्ट करना है that would be mesomeric effect. ठीक है, तो यूजुअली क्या होता है जब भी हम लोग मेसोमेरिक इफेक्ट को पढ़ते हैं तो प्लस एम, जैसे इंडक्टिव इफेक्ट में कैसा था, प्लस आई वाले कुछ ग्रुप्स होते थे, माइनस आई वाले ग्रुप कुछ ग्रुप्स होते थे। तो कुछ बुक्स में तुम ये पाओगे कि आपको तीन प्रकार के यूजुअली इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट पढ़ने रहते हैं। One of them is inductive effect, दूसरा वाला जो रहता है वो आप लोगों का रहता है हाइपर कॉन्जुगेशन, ठीक है, और तीसरा रहता है मेसोमेरिक इफेक्ट, जिसे कई बुक्स में रेजोनेंस इफेक्ट के नाम से भी कहा जाता है। ठीक है, बट आप उसको रेजोनेंस इफेक्ट के अगर नाम से कहते हो तो अगेन वहाँ पे कुछ ग्रुप्स आपके प्लस are कहलाते हैं, कुछ ग्रुप्स आपके माइनस are कहलाते हैं। वैसे ही कुछ बुक्स में आपको ये मेसोमेरिक इफेक्ट के नाम से दिखता है, जहाँ पे आपको ये प्लस एम दिखता है और साथ में माइनस एम। बट सही क्या है, देखो कंसेप्ट एक्चुअली में वही लगता है और कुछ नहीं। बट रेजोनेंस की अगर मैं बात करूँ तो रेजोनेंस आप लोगों का एक प्रोसेस है। ठीक है, ये एक बेसिकली ये क्या है, एक प्रोसेस है, इस पे भी हम लोग बातचीत करेंगे हाइपर कॉन्जुगेशन के बाद। ठीक है, क्योंकि एप्लीकेशंस हम लोगों को पढ़ने के लिए हाइपर कंजुगेशन आना चाहिए ताकि हम एसिडिटी, बेसिसिटी, एरोमेटिसिटी ये सब पढ़ सकें आगे। और फिर आखिरी में रेजोनेंस मैं पढ़ा दूंगी before starting the mechanism part. तो बेसिकली ये एक प्रोसेस है by which you are delocalizing your electron, by which electrons are delocalized. यहाँ पे जो ये वर्ड है डीलोकलाइज्ड, इस वर्ड का मतलब क्या है कि अगर किसी पर्टिकुलर एटम के पास अगर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ड्यू टू लोन पेयर और ड्यू टू पाई इलेक्ट्रॉन्स और ड्यू टू निगेटिव चार्ज, ठीक है, तीन रीजंस होते हैं किसी भी स्पीशीज के पास इलेक्ट्रॉन्स होने के। या तो उसके पास लोन पेयर होता है, या तो वो पाई बॉन्डेड सिस्टम में होती है जिसमें पाई इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, या फिर उसके ऊपर निगेटिव चार्ज होता है। इन तीनों रीजंस में से किसी भी रीज़न की वजह से अगर मान लेते हैं वो अपने इन इलेक्ट्रॉन्स को क्या करना चाहती है, अपने ऊपर एक पर्टिकुलर पोजीशन पे नहीं रखना चाहती। ठीक है, वो चाहती है कि वो मॉलिक्यूल क्या चाहता है कि मैं इन इलेक्ट्रॉन्स को अपने जो आजू बाजू के नियर बाय एटम्स हैं मैं उनको भी सप्लाई कर सकूं, ताकि मेरे more than one possible structures available हो। या फिर जो हमने लास्ट क्लास में सीखा कि कोई भी डबल बॉन्डेड सिस्टम क्या करता है, कॉन्जुगेशन करता है। तो अगर कोई भी इलेक्ट्रॉन बियरिंग स्पीशीज अगर अपने इलेक्ट्रॉन्स को फैलाना चाहती है, डिस्पर्स करना चाहती है, डिस्ट्रीब्यूट करना चाहती है, तो उस पर्टिकुलर फिनोमेना को आप रेजोनेंस कहते हो। इस रेजोनेंस की एक छोटी सी झलक तुमने केमिकल बॉन्डिंग में भी पढ़ी है, जिसमें हम लोग कुछ बेसिक आप लोगों के, अ, जो इनऑर्गेनिक स्पीशीज होती है उनके हमने रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स देखे थे, जैसे कि सी ओ थ्री टू नेगेटिव, इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कैसा होगा? Basically C O three two negative खुद कैसा होता है? सी ओ थ्री टू नेगेटिव, ये देखो, ये इस तरीके की स्पीशीज होती है, ये देखो ये ऐसा होता है, ठीक है, ये होता है आपका सी ओ थ्री टू नेगेटिव। तो अभी तुम्हें ऐसा लग रहा है कि ये जो ब्लू कलर का ऑक्सीजन है इसके ऊपर ये डबल बॉन्ड बना रहा है, बट ऐसा नहीं होता। ये ब्लू कलर का ऑक्सीजन डबल बॉन्ड ही बनाएगा हमेशा, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। ये चीज़ कैसी होगी, ये जो राइट हैंड में ऑक्सीजन के ऊपर जो ये पेयर्स हैं ये यहाँ शिफ्ट हो जाएँगे, तो हो सकता है डबल बॉन्ड यहाँ आ जाए। जैसे ही डबल बॉन्ड यहाँ बनेगा तो फिर कार्बन पाँच बॉन्ड तो बनाएगा नहीं, तो कार्बन क्या करेगा, अपने इलेक्ट्रॉन्स को यहाँ इस ऑक्सीजन के ऊपर शिफ्ट कर देगा। मतलब एक आप लोगों ने उसने अपना क्या किया, एक अगर डबल बॉन्ड बनाया तो उस एक डबल बॉन्ड को बनाने की कॉस्ट पे उसने जो पहले से एक डबल बॉन्ड बना हुआ था उस डबल बॉन्ड को उसने क्या कर दिया, तोड़ दिया, सच that कि ओवरऑल वहां पे एक ही डबल बॉन्ड और बाकी दो सिग्मा बॉन्ड होने चाहिए। फिर ज़रूरी है क्या राइट हैंड वाला ही ऑक्सीजन आप लोगों का डबल बॉन्ड बनाएगा? ये चीज़ ऐसी भी तो हो सकती है कि आपका जो ये लेफ्ट हैंडेड ऑक्सीजन है ये बॉन्ड बनाए। अगर ये बॉन्ड बनाएगा तो ये वाले दोनों पाई इलेक्ट्रॉन्स वापस से किस पे चले जाएंगे, इस ऑक्सीजन पे शिफ्ट चले जा, हो जाएंगे। तो इससे कहने का मतलब क्या है कि पाई इलेक्ट्रॉन्स ऐसे किसी भी दो एटम्स के बीच में इस पर्टिकुलर केस में फिक्स नहीं है, ठीक है। ये पाई इलेक्ट्रॉन्स क्या कर रहे हैं, अ, घूम रहे हैं। तो इसी चीज को बेसिकली हम क्या कहते हैं, रेजोनेंस कहते हैं, ठीक है। जब भी हम लोगों के पास इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, चाहे वो आपके कॉन्जुगेटेड सिस्टम की वजह से क्यों ना हो, कॉन्जुगेटेड सिस्टम का मतलब जो लास्ट क्लास में आपने सीखा डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड वाले इलेक्ट्रॉन्स, या फिर वो लोन पेयर की वजह से हो, या फिर वो निगेटिव चार्ज की वजह से हो, तो उन इलेक्ट्रॉन्स को अच्छा लगता है क्या करना, डीलोकलाइज होना, एक एटम से दूसरे एटम में जाना। क्यों अच्छा लगता है, उससे उनका फायदा क्या है, बेनिफिट क्या है, नुकसान क्या है, ये हम लोग हाइपर कॉन्जुगेशन या बेसिकली रिएक्शन मैकेनिज्म वाला पार्ट स्टार्ट होने से पहले ये वाली चीज़ हम लोग रेजोनेंस के बारे में पढ़ लेंगे। बट रेजोनेंस ये फिनोमेना है जिसके वाया आप क्या कहते हो कि अच्छा देख देख ये इलेक्ट्रॉन ऐसे मूव हो रहा है, ये इलेक्ट्रॉन ऐसे हुआ, ये वैसे हुआ। अब मेसोमेरिक इफेक्ट क्या है? तो मेसोमेरिक इफेक्ट ये है कि रेजोनेंस जो हरकत कर रहा है ना इलेक्ट्रॉन्स को फैलाने की, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं ये कहूँगी कि रुको रुको कुछ अच्छा सोचना पड़ेगा मुझे, अम, आ, क्या सोचा जाए, हम्म, अगर मैं तुमसे ये कहूँगी कि बैंक क्या है तो तुम क्या जवाब दोगे कि बैंक एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है जो आपको अलग-अलग प्रकार की सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है via something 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 something, right right. जैसे आपका saving account, current account, demat account और बहुत सारी चीज़ें होती हैं यार उसमें, अब क्या बोलूँ, लॉकर सिस्टम। तो ये आपका एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है जो आपको ये सारी सर्विसेज प्रोवाइड करता है। लेकिन अगर मैं तुमसे स्पेसिफिकली पूछूँ कि उसमें आप ये बताओ डीमैट अकाउंट, मतलब डीमैट नहीं, उसमें अगर मैं तुमसे ये पूछूँ कि करंट अकाउंट क्या है, तो तुम उसमें क्या बोलोगे कि करंट अकाउंट एक ऐसी सर्विस है जो मेरा बैंक मुझे प्रोवाइड कर रहा है, मतलब उस बैंकिंग फेनोमेना का ये पार्ट है, it is a part of that banking phenomena. So similarly आप लोगों का जो ये मेसोमेरिक इफेक्ट होता है, ये मेसोमेरिक इफेक्ट भी क्या है, ये आप लोगों का उसी जिस प्रोसेस से रेजोनेंस होती है, ये उस रेजोनेंस वाली प्रोसेस का क्या है, एक पार्ट है। ये उस रेजोनेंस वाली प्रोसेस का सिंपली एक क्या है, पार्ट है, ठीक है। तो मेसोमेरिक इफेक्ट आप लोगों को अगर कोई पूछेगा कि what do you mean by the term mesomeric effect, तो मेसोमेरिक इफेक्ट को तुम किस तरीके से डिफाइन करोगे कि मेसोमेरिक इफेक्ट आप लोगों का क्या है, एक प्रोसेस है जिस मतलब रेजोनेंस जिस प्रोसेस से होती है, ठीक है, रेजोनेंस जिस मैकेनिज्म को फॉलो करती है वो, एक मिनट एक मिनट, यहाँ लाइट जाएगी, बादल बहुत तेजी से गरज रहे हैं। Let me put my things in charging, मुझे अपना सब चार्जिंग में लगाने दो पहले तुम, ठीक है ठीक है, इसको अभी ध्यान देते हैं। तो मेसोमेरिक इफेक्ट क्या है, मेसोमेरिक इफेक्ट आप लोगों का वो फेनोमेना है, ठीक है, जिस फेनोमेना के थ्रू ये पर्टिकुलर प्रोसेस क्या हो रही है, कंप्लीट हो रही है। रेजोनेंस को जैसे हमने क्या कह दिया, एक मिनट लाइट जाएगी, ठीक है, तो क्या कहा था तुम लोगों की कि रेजोनेंस क्या करती है, इलेक्ट्रॉन्स को फैलाने का काम करती है, ठीक है। तो अगर मैं कोई मुझसे ये पूछेगा कि आप लोगों का मेसोमेरिक इफेक्ट क्या है, तो मेसोमेरिक इफेक्ट बेसिकली क्या है, वो करंट अकाउंट के जैसी एक प्रोसेस है जो उस बैंकिंग के अंतर्गत आती है। क्या वो कंप्लीट एक बैंकिंग सिस्टम है क्या? नहीं, वो उस बैंकिंग सिस्टम का एक पार्ट है। That is known as mesomeric effect. Simply तुम्हें वैसे भी इसकी डेफिनेशन में घुसना नहीं है कि मेसोमेरिक इफेक्ट क्या होता है क्या नहीं होता है, ये इतना तुम लोगों के लिए काफ़ी है।
अब हम मेसोमेरिक इफेक्ट को मिलेंगे कहाँ, कहाँ हमको मेसोमेरिक इफेक्ट देखने को मिलेगी? तो जैसे इंडक्टिव इफेक्ट हमने पढ़ा कि इंडक्टिव इफेक्ट हमें यहाँ देखने को मिलती है, राइट। वैसे ही मैंने तुम्हें ये बताया कि इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट को अगर तुम ढूँढने जाओगे तो इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट तुम्हें यहाँ देखने को मिलेगा। वैसे ही मेसोमेरिक इफेक्ट आप लोगों को उस सिस्टम में देखने को मिलती है जहाँ पे क्या होती है, कॉन्जुगेशन होती है। अब कॉन्जुगेशन नामक चीज़ क्या है, ये हम लोग क्लास क्लास में ऑलरेडी क्या कर चुके हैं, पढ़ चुके हैं। जहाँ पे कॉन्जुगेशन अकर होती है उस जगह पर आपको मेसोमेरिक इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। तो कॉन्जुगेशन की क्या-क्या कंडीशंस होती हैं? कॉन्जुगेशंस की बहुत सारी कंडीशंस होती हैं, जैसे कि आप लोगों के पास sigma pi sigma pi sigma pi sigma pi, ये एक हो गया आप लोगों का, ठीक है। अच्छा, दूसरा आप लोगों का क्या होता है, ती-, अ, sigma pi sigma pi lone pair आ गया, या फिर पॉजिटिव चार्ज, या फिर निगेटिव चार्ज, या फिर वैकेंट ऑर्बिटल, या फिर फ्री रेडिकल, या निगेटिव चार्ज। तो ये भी आप लोगों का किसमें आता है, कॉन्जुगेशन। तो बेसिकली जितने तरीके से कॉन्जुगेशन हो सकती है वो सारे के सारे तरीके में आप क्या पा सकते हो, मेसोमेरिक इफेक्ट को आप वहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। ये पॉइंट तुमको याद रखना, एकदम अच्छे से ये वाला पॉइंट अपने दिमाग में याद रखोगे। अच्छा, अब उसके अलावा हम लोगों को जैसे यहाँ पे हमने पढ़ लिया कि ये बेसिकली चीज़ आप लोगों की मेसोमेरिक इफेक्ट कहलाती है। अब मेसोमेरिक इफेक्ट की वजह से होता क्या है, अब उस होना वाली प्रोसेस को समझते हैं। मान लेते हैं ये आप लोगों का सिस्टम है, इस सिस्टम में कॉन्जुगेशन है। ये मान लो एक मैंने ग्रुप लगा के रखा है जी, ये ग्रुप है जी। अब ये ग्रुप जी क्या करता है, समटाइम्स ये ग्रुप जी आप लोगों के इस सिस्टम को देखो, इतने पार्ट को मैं क्या कह रही हूँ, ये वाला पार्ट मेरा क्या है, सिस्टम है, ये वाला पार्ट मेरा क्या है, सिस्टम है, और ये क्या है मेरा ग्रुप है, ये क्या है मेरा ग्रुप है। तो कई बार क्या होता है कि ये जो आप लोगों का ग्रुप होता है, ये ग्रुप आपके सिस्टम को अपने इलेक्ट्रॉन्स डोनेट करता है। कई बार ये जो ग्रुप होता है ये सिस्टम को इलेक्ट्रॉन्स क्या करता है, डोनेट करता है। जैसे इंडक्टिव इफेक्ट में कैसा था, वो इलेक्ट्रॉन्स आगे भेजता था, तो वैसे ही यहाँ पे ये ग्रुप्स उस सिस्टम को इलेक्ट्रॉन्स क्या करते हैं, सप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे दो चीजें हो सकती हैं कि कई बार ये जो ग्रुप्स हैं, ये ग्रुप आपके सिस्टम्स को इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, सप्लाई करते हैं कि अच्छा तुम हमारे ऊपर के इलेक्ट्रॉन्स ले लो। और कई बार ये ग्रुप इतने शैतान होते हैं कि जो बेचारे आपके, अ, ग्रुप जो होते हैं ना, वो जो सिस्टम के पास जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उन इलेक्ट्रॉन्स को भी बल्कि वो क्या कर लेते हैं, विड्रॉ कर लेते हैं। जो उनके पास उनका बचा कुचा होगा वो भी उसको छीन छीन लेंगे कि ला निकाल, तेरे पास जो जो है वो ला मुझको दे दे। ये इतने बेशरम होते हैं। तो sometimes you will find it कि आपके ग्रुप सिस्टम को इलेक्ट्रॉन्स दे रहे हैं, और कई बार तुम ऐसा देखोगे कि कई बार वो जो आप लोगों के ग्रुप्स हैं वो सिस्टम से इलेक्ट्रॉन्स क्या कर रहे हैं, खींच रहे हैं। तो बेसिकली मेसोमेरिक इफेक्ट इसी तरीके से दो प्रकार में क्लासिफाई हो जाता है कि ऐसे आपके कुछ ग्रुप्स जो कॉन्जुगेशन के वाया, अब कई लोगों को इसमें डाउट होगा मैम फिर इंडक्टिव में और मेसोमेरिक में डिफरेंस ही क्या है, तो इंडक्टिव में याद रखना सैचुरेटेड अनसैचुरेटेड दोनों प्रकार के कंपाउंड्स में ऑपरेट होती थी, बट जो आपका मेसोमेरिक इफेक्ट है ये स्पेसिफिकली आपके अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स जिनमें कॉन्जुगेशन है सिर्फ उन्हीं में ही ऑपरेट होती है। और मैं बता दूँ इंडक्टिव के मुकाबले आप लोगों का ये जो मेसोमेरिक इफेक्ट होता है ये बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है। टोटली हमको यहाँ पर तीन प्रकार के इफेक्ट्स पढ़ने हैं हमारे सिलेबस में, इंडक्टिव इफेक्ट, आपका हाइपर कॉन्जुगेशन और आप लोगों का मेसोमेरिक इफेक्ट। और अगर मैं इन तीनों इफेक्ट का कंपैरिजन करूँ तो कंपैरिजन से ये निकल में आ, निकल के आती है कंक्लूजन कि सबसे ज़्यादा आप प्रायोरिटी दोगे किसको, मेसोमेरिक इफेक्ट को। उसके बाद आपकी प्रायोरिटी किसको रहेगी, हाइपर कॉन्जुगेशन को। और उसके बाद आप लोगों की प्रायोरिटी किस पे रहेगी, आपके इंडक्टिव इफेक्ट को। ठीक है, मतलब अगर कोई ग्रुप मान लेते हैं मेसोमेरिक भी देना है और इंडक्टिव भी दे रहा है तो आप किसको टॉप प्रायोरिटी पे रखोगे, जनरली आप जनरली मेसोमेरिक इफेक्ट शो करने वाले ग्रुप्स को ज़्यादा प्रायोरिटी पे रखोगे। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोगों का मेसोमेरिक इफेक्ट इंडक्टिव इफेक्ट से अलग है। और वैसे भी इंडक्टिव इफेक्ट में सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स डिस्प्लेस होते थे, लेकिन मेसोमेरिक इफेक्ट में सिग्मा नहीं, यहाँ पे या तो लोन पेयर्स या तो पाई इलेक्ट्रॉन्स या तो जो निगेटिव चार्ज होता है वो निगेटिव चार्ज वाली स्पीशीज क्या होती हैं, डिस्प्लेस होती हैं। ठीक है, निगेटिव चार्ज वाली स्पीशीज क्या होती हैं, डिस्प्लेस होती हैं। तो कई बार ग्रुप उस कॉन्जुगेटेड सिस्टम को इलेक्ट्रॉन दे भी सकता है, अगर उसने इलेक्ट्रॉन सप्लाई करने का काम किया तो वो पर्टिकुलर इफेक्ट कहलाने लगेगा प्लस एम इफेक्ट, और अगर उसने इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करने का काम किया तो वो चीज क्या कहलाने लगेगी, minus M. We will discuss कि how we will distinguish some groups as plus M while some group as minus M. मैंने तुमको एक लिस्ट बना के दी है कि ये following group minus I category में आते हैं, ये फॉलोइंग ग्रुप आपकी प्लस आई कैटेगरी में आते हैं। तो वैसे ही एक और लिस्ट में हम लोग अभी बातचीत करेंगे कि आप लोगों के ये जो ग्रुप्स हैं ये माइनस एम वाले हैं, ये जो ग्रुप्स हैं ये प्लस एम वाले हैं। बट एक बात हमेशा अपने छोटे से ब्रेन में याद रखना कि अगर मैं ये कह रही हूँ कि फलाना ग्रुप माइनस एम वाला कैरेक्टरिस्टिक शो करता है तो इसका मतलब ये कतई नहीं है कि वो वाला ग्रुप माइनस आई होगा। मतलब तुम्हारा ब्रेन कैसा है, एक कोरिलेशन बैठाता है, अच्छा तू भी माइनस आई मैं भी माइनस, चल तो माइनस एम मतलब जो जो होंगे वो सारे के सारे माइनस आई होंगे, जो जो प्लस एम होंगे वो सारे के सारे प्लस आई भी होंगे। ऐसा नहीं होता है। ठीक है, माइनस आई का माइनस आई के साथ, सॉरी माइनस एम का माइनस आई के साथ या प्लस आई के साथ कोई भी कोरिलेशनशिप नहीं है। अब मान लेते हैं फॉर इंस्टेंस कि तुम्हें ये आइडेंटिफाई करना है कि कौन से वाले लोगों को आप प्लस एम की कैटेगरी में रखते हो।
कौन से वाले लोग आपकी प्लस एम की कैटेगरी में आते हैं। तो कोई ऐसा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, इसके एक्सेप्शंस हो सकता है तुम्हें देखने को मिले, ठीक है। बट अगर मैं फिर भी जनरली एक रूल बनाना चाहूँ कि अगर मैं किसी स्पीशीज को देख के पहचानना चाहती हूँ कि वो पर्टिकुलर स्पीशीज माइनस एम वाली है कि प्लस एम वाली है, तो उसमें हमको सिर्फ इतना चेक करना है कि सिस्टम से, ठीक है, सिस्टम से ये जो एटम अटैच्ड होता है, ये जो ग्रुप का जो ये एटम होता है, इस एटम के ऊपर में अगर ये एटम क्या करता है, आप लोगों का लोन पेयर होता है इस एटम के पास। अगर इस एटम के पास क्या होता है, लोन पेयर होता है, तो लोन पेयर की वजह से आप ये कह सकते हो कि वो पर्टिकुलर ग्रुप आप लोगों का क्या कहलाएगा, प्लस एम वाला ग्रुप कहलाएगा। अगर उसके पास लोन पेयर है या फिर अगर उसके पास निगेटिव चार्ज है, तो इन दोनों कंडीशंस में आप ये कहोगे कि आपका वो फलाना ग्रुप प्लस एम शो करेगा। प्लस एम का इस बात से कोई वास्ता नहीं है कि वो ग्रुप पहले माइनस आई शो कर रहा था कि पहले वो प्लस आई शो कर रहा था, ठीक है। माइनस एम माइनस आई या प्लस आई पे डिपेंड ही नहीं करता। तो ऐसे कौन-कौन से ग्रुप हैं, जैसे ऑक्साइड है, ओ के ऊपर देखो निगेटिव चार्ज होता है, जैसे अमाइंस है, नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर होता है, अल्कोहल्स, थायो अल्कोहल्स, दोनों के ऊपर लोन पेयर्स होते हैं, राइट। ये सारे ग्रुप्स आप लोगों के क्या कहलाते हैं, प्लस एम वाले ग्रुप कहलाते हैं। तो मैं एक जनरल तुम लोगों को ऑर्डर लिख कर दे देती हूँ जिससे तुम आइडेंटिफाई कर सको कि ये ग्रुप हमारे प्लस एम वाले हैं और इन ग्रुप्स में आप लोगों के ऑर्डर क्या है। जैसे हमने एक इंडक्टिव इफेक्ट का ऑर्डर लिखा था ना, सिमिलरली हम एक प्लस एम इफेक्ट का भी अभी यहाँ पे ऑर्डर लिख रहे हैं। जैसे ऑक्साइड, ये आप लोगों का O negative plus M show करेगा। आपके जो अमाइड्स मतलब अमाइंस होते हैं ये प्लस एम शो करेंगे। अब ये अमाइंस ज़रूरी नहीं है कि आपके मतलब, अ, डिग्री वाले हो, हो सकता है ये वन डिग्री अमाइन हो, हो सकता है ये आप लोगों के टू डिग्री अमाइन हो। तो जो भी हो, जितने भी अमाइंस होते हैं, these amines are classified as आप लोगों का व्हाट, आप लोगों का प्लस एम ग्रुप। अल्कोहल्स, उनमें जो ओ एच होता है, तो देखो ओ के ऊपर लोन पेयर है, इसकी वजह से वो प्लस एम में आता है। ईथर्स, इनके ऑक्सीजन के ऊपर भी देखो लोन पेयर्स होते हैं, इसीलिए ये भी आप लोगों के प्लस एम में आते हैं, ठीक है। अच्छा, उसके बाद अगर आप मैं बात करूं किसकी, अमाइड की। अमाइड पता है ना किसे कहते हैं, अमाइड भी आपके प्लस एम में आते हैं, ठीक है। अमाइड्स भी आप लोगों के किस में आते हैं, प्लस एम में आते हैं। अच्छा एक मिनट, मैंने कुछ गड़बड़ कर दी क्या, तो आया मारेगा क्या, R C double bond O, नहीं नहीं नहीं, अमाइड्स नहीं, अमाइड्स नहीं, अमाइड नहीं, इसमें अमाइड को हटा दो, ठीक है। ये आप लोगों का हो गया। ईस्टर्स, ये हो गया आपके ईस्टर्स वाले ग्रुप, ये हो गए आप लोगों के लिस्ट में। So these are some groups which are considered as आप लोगों का व्हाट, प्लस एम ग्रुप, ठीक है। ये क्या कहलाते हैं आपके प्लस एम। तुम ये चेक करो, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, इन चारों के पास लोन पेयर्स होते हैं, पता है ना। तो इन लोन पेयर्स की वजह से ये लोग क्या कहलाते हैं आप लोगों के प्लस एम वाले ग्रुप। तो यूजुअली क्या देखोगे जनरली कि अगर कभी किसी सिस्टम से कोई जो एटम अटैच्ड है, सिस्टम मतलब कॉन्जुगेटेड सिस्टम से अगर कोई एटम अटैच्ड है और उस एटम के पास यदि लोन पेयर है या फिर अगर आपको नेगेटिव चार्ज दिख रहा है तो आप ये कह सकते हो कि हाँ हम लोगों का वो particular system plus I show कर रहा है। There may be few exceptions, कुछ एक्सेप्शंस ऐसे हो सकते हैं जहां पे आपको कोई लोन पेयर नहीं दिख रहा, बट स्टिल आपको ये पता चल रहा है कि हाँ यार ये तो कौन है, प्लस एम है, ठीक है। जैसे इसके एक एक्सेप्शन की अगर मैं बात करूं तो एक्सेप्शन में आ जाता है आप लोगों का कौन से वाले ग्रुप, अल्काइल ग्रुप। जैसे अगर मान लेते हैं, इमेजिन करो मेरे किसी सिस्टम से सी एच थ्री जुड़ा है तो ये सी एच थ्री भी क्या शो करता है, प्लस एम का फेनोमेना शो करता है। क्या यहाँ पे कार्बन के ऊपर कोई लोन पेयर है? नहीं, यहाँ पे कार्बन के ऊपर कोई लोन पेयर नहीं है, ठीक है। बट स्टिल ऐसे कुछ एक्सेप्शंस आपको वहां पे देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब आ जाते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर हम लोग। कुछ ऐसे ग्रुप्स भी हैं जो आप लोगों को माइनस एम वाला फिनोमेना दिखाते हैं। अब ये जो आप लोगों के माइनस एम वाले फिनोमेना दिखाते हैं, इनका बेसिकली काम क्या होता है? इनका ये काम होता है कि जो सिस्टम है, सिस्टम का मतलब क्या, कॉन्जुगेटेड सिस्टम। अगर मैं सिस्टम सिस्टम वर्ड बोल रही हूँ ना, तो I am talking about the conjugated system. Conjugated system हमने लास्ट क्लास में एक पढ़ा है। तो ये माइनस एम का मतलब होता है कि कॉन्जुगेटेड सिस्टम से ये लोग क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन्स को ये क्या करते हैं, विड्रॉ करते हैं। ये इलेक्ट्रॉन्स को क्या करते हैं, विड्रॉ करते हैं। मतलब ये इलेक्ट्रॉन देना नहीं चाहते उस सिस्टम को, बल्कि वो सिस्टम के पास जो भी क्या होता है आप लोगों का इलेक्ट्रॉन मौजूद होते हैं, बल्कि उस इलेक्ट्रॉन को भी क्या कर लेते हैं, छीन लेते हैं आप लोगों के, ठीक है। अच्छा, तो अगर मान लेते हैं आपके पास कोई सिस्टम है और सिस्टम से अगर कोई एक ग्रुप है और उस ग्रुप के किसी एटम में, अगर उस ग्रुप के किसी एटम ने क्या करके रखा है, डबल बॉन्ड या फिर मान लेते हैं ट्रिपल बॉन्ड, या बेसिकली अब मैं ये कहूँ कि मल्टीपल बॉन्ड अगर उसने बनाकर रखा है, तो आप ये कहोगे कि हाँ ये पर्टिकुलर ग्रुप मेरा कौन सा है, माइनस एम शो करता है। तो यूजुअली जितने भी ग्रुप्स जिनमें पाई बॉन्ड आते हैं, ठीक है, वो ग्रुप्स आप लोगों के क्या शो करते हैं, माइनस एम। अब जिसमें किस किस में पाई बॉन्ड इन्वॉल्व होते हैं, नाइट्रो में, ठीक है, साइनाइड में देखो, साइनाइड में कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड है, ठीक है। अल्डिहाइड में सी एच ओ अल्डिहाइड में होता है। आपके कीटोन्स में आप लोगों का पाई बॉन्ड इन्वॉल्व होता है, ठीक है। उसके बाद अगर आप लोगों के पास एनहाइड्राइड है तो एनहाइड्राइड में आप लोगों के पास पाई बॉन्ड होता है, ठीक है। मैं पूरा सिंबल ड्रॉ नहीं कर रही हूँ। उसके अलावा अगर आप लोगों के पास ईस्टर्स है तो ईस्टर्स में आप लोगों के पास आ, मतलब माइनस एम हो जाता है। आपके पास कार्बोक्सिलिक एसिड है सी ओ ओ एच, उसमें आप लोगों को माइनस एम मिल जाएगा। अमाइड्स, अमाइड्स में आप लोगों को माइनस एम मिल जाएगा। एसीटेट, एसीटेट का मतलब होता है सी ओ ओ निगेटिव, ठीक है। इसमें भी आप लोगों को क्या मिल, not C O O negative but formate कहना चाहिए, not acetate, ठीक है। सी ओ ओ निगेटिव, इनमें आपको माइनस एम वाला फिनोमेना देखने को मिलेगा। ये सारे ग्रुप्स अगर सिस्टम से जुड़ जाएं तो ये सिस्टम से क्या करने लगते हैं, इलेक्ट्रॉन्स को विड्रॉ करने लगते हैं, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉन्स को विड्रॉ करने लगते हैं, इलेक्ट्रॉन्स को खींचने लगते हैं। आप अभी आगे जाओगे और आगे जाने के बाद आप क्या करने वाले हो, हर चैप्टर में, मतलब आपका जो हर चैप्टर रहता है ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का, वो किसी ना किसी फंक्शनल ग्रुप के नाम पर होता है, ठीक है। जैसे कि for example alcohols, phenols, ethers, तो हमेशा आप क्या करते हो, बेंजीन रिंग लेते हो, बेंजीन रिंग के ऊपर OH लगा लेते हो, फिनॉल बन जाता है, और आप फिर स्टडी करते हो कि अच्छा उस OH को बेंजीन रिंग पे लगाने पर क्या असर पड़ा। आप क्या करते हो, रिंग ले लेते हो, उस पर अमाइंस लगा देते हो, फिर आप ये पढ़ने की कोशिश करते हो कि बेंजीन रिंग्स पे आपने जो अमाइंस लगाए उस अमाइन से क्या फर्क पड़ा। तो बेसिकली वो चीज़ हम आगे पढ़ेंगे रेजोनेंस में आगे और डिटेल में धीरे धीरे तुमको याद हो जाएगा, बट अभी इसी पॉइंट पर हम उस पर्टिकुलर चीज़ को पढ़ लेते हैं। तो कैसा है, कॉन्जुगेटेड सिस्टम के नाम पर जो बेस्ट सिस्टम हमारे सिलेबस में होता है वो हम लोगों का होता है बेंजीन रिंग, ठीक है। जो बेस्ट सिस्टम हम लोगों का होता है that is आप लोगों का बेंजीन रिंग। बेंजीन रिंग होती है हम लोगों की बेस्ट। अब मान लेते हैं ये आप लोगों का कंसिडर कर रही हूँ मैं, एग्जाम्पल के थ्रू ये चीज़ समझाने की कोशिश करूंगी कि ये आप लोगों का एक बेस्ट कॉन्जुगेटेड सिस्टम है जो कि मैंने कंसिडर किया है। ये आप लोगों की बेंजीन रिंग, इस बेंजीन रिंग से मैंने अटैच किया है कोई एक ग्रुप जो इलेक्ट्रॉन देता है। तो मैं यहाँ पे फिनॉल को कंसिडर कर लेती हूँ, मतलब OH, ये देखो ऑक्सीजन के ऊपर लोन पेयर्स है। अब तुम तो जानते हो कि ये जो ऑक्सीजन है ये क्या करता है, प्लस एम वाला फिनोमेना शो करता है। प्लस एम वाले फिनोमेना से देखो होगा क्या, ये ऑक्सीजन आगे की तरफ यहाँ इलेक्ट्रॉन्स शिफ्ट करेगा डबल बॉन्ड बनाने के लिए, राइट। इलेक्ट्रॉन देने का मतलब क्या है कि आगे डबल बॉन्ड बनाना, और अगर ये डबल बॉन्ड बनाएगा तो जो नियरेस्ट पाई बॉन्ड है वो टूट जाएगा, और नियरेस्ट पाई बॉन्ड अपने इलेक्ट्रॉन्स लेकर किसी एटम पे शिफ्ट होगा। किस एटम पे शिफ्ट होगा? जिन दो एटम्स के साथ उसने पाई बॉन्ड बनाया हुआ था, ठीक है, जिन दो एटम्स के साथ, देखो ये वो दो एटम्स है ना, ये, ये दो एटम्स है जिनके साथ पाई बॉन्ड बना हुआ था, राइट, ये दो एटम्स है, बराबर, यही वो दोनों एटम्स है जिनके साथ पाई बॉन्ड बना है, यही वो दो एटम्स हैं। अब अगर ऑक्सीजन ने क्या किया, आप लोगों का आगे पाई बॉन्ड बनाने के लिए अपने इलेक्ट्रॉन यूज कर लिए, सो don't you think यहाँ पर ये चीज ऐसी बन जाएगी? Don't you think ये चीज ऐसी बन जाने वाली है? ये देखो ऐसी, अगर ये चीज ऐसी बन गई तो जो दूर के डबल बॉन्ड है उन्हें तो कोई फर्क नहीं पड़ा, लेकिन तुम ये देखो ये वाले एटम का पहले भी पाई बॉन्ड था, फर्क इतना था कि नीचे की तरफ से था और अभी क्या है ऊपर की तरफ से है, बट स्टिल उसके पास अभी भी पाई बॉन्ड है। बट ये जो बेचारा एटम है अब इसके पास तो कोई पाई बॉन्ड नहीं है, तो एक्चुअली में ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं इसी पे शिफ्ट हो जाएँगे, ये ऐसे, ठीक है। अच्छा, अब ये कार्बन एटम को इलेक्ट्रॉन रखना पसंद नहीं है, उस पर निगेटिव चार्ज आ गया ना, उसको नहीं है, तो वो क्या करेगा, तुरंत अपने इन इलेक्ट्रॉन्स को बोलेगा निकलो यहाँ से। वो बेचारे इलेक्ट्रॉन चले गए कहाँ, सामने पाई बॉन्ड बनाने के लिए। अगर वो इलेक्ट्रॉन सामने पाई बॉन्ड बनाने के लिए चले गए तो don't you think ये स्ट्रक्चर अभी ऐसा दिखने लगेगा, ये वाला पाई बॉन्ड वैसे का वैसी, ये बाहर वाली चीज तो फिलहाल अभी अनडिस्टर्ब्ड है, इसको क्यों टच करें। यहाँ पे आप लोगों का नया पाई बॉन्ड बन गया। अब तुम मुझे बताओ क्या यहाँ पे एक और ऐसा पाई बॉन्ड बन पाना पॉसिबल है क्या? नहीं। तो अगर एक पाई बॉन्ड बन रहा है तो नियरेस्ट पाई बॉन्ड जरूर क्या हो रहा होगा, ब्रेक। यानी कि अगर मैंने इस निगेटिव चार्ज को आगे शिफ्ट किया है तो ये जो पाई इलेक्ट्रॉन्स है ये इस पर्टिकुलर एटम पे आगे शिफ्ट हो गए होंगे, ये ऐसे, ठीक है, ये ऐसे शिफ्ट हो गए होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया होगा, ये आप लोगों का निगेटिव चार्ज। फिर उसके बाद क्या होगा, अगेन ये कार्बन बोलेगा मुझे निगेटिव चार्ज पसंद नहीं है, मैं यहाँ शिफ्ट करता हूँ, तो ये देखो यहाँ शिफ्ट हो जाएगा। अगर ये यहाँ शिफ्ट हो गया, ठीक है, अगर ये यहाँ शिफ्ट हो गया तो उसके यहाँ शिफ्ट होने की वजह से क्या होना है, देखो ये आप लोगों की रिंग, यहाँ पे बॉन्ड, यहाँ पे ये डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पे ये लोन पेयर, ये पॉजिटिव चार्ज, ये हाइड्रोजन, फिर यहाँ पे बन जाएगा आपका बॉन्ड, और अब निगेटिव चार्ज आ गया यहाँ पे। तो हम लोग कर क्या रहे हैं, हम लोग कॉन्जुगेशन ही तो कर रहे हैं, जो आपने लास्ट क्लास में सीखा, आप कॉन्जुगेशन ही तो कर रहे हो, बट ये कॉन्जुगेशन आप किस पे कर रहे हो, आप बेंजीन रिंग पे कर रहे हो यार। तो यही बेसिकली क्या कहलाता है कि रिंग रेजोनेंस कर रही है, रिंग रेजोनेंस कर रही है, यही रेजोनेंस होता है। अच्छा, अब उसके बाद ये जो आपके इलेक्ट्रॉन्स है ये बोलेंगे मुझे वापस से पाई बॉन्ड बनाना है, तो जो नियरेस्ट पाई बॉन्ड है वो फिर टूट जाएगा। तो ये जो नियरेस्ट पाई बॉन्ड है ये अपने इलेक्ट्रॉन लेकर, राशन पानी लेकर वापस से ऑक्सीजन पे शिफ्ट हो गया।
यानी कि हुआ क्या, मैंने शुरुआत जहाँ से की थी बेसिकली मैं वहीं पहुँच चुकी हूँ। हाँ, ये बात अलग है कि अभी आपके जो डबल बॉन्ड का पहले सिस्टम था उसकी, अ, ओरिएंटेशन देखो और अब वाले डबल बॉन्ड की ओरिएंटेशन देखो, डिफरेंस दिख रहा है इस वाले स्ट्रक्चर में और इस वाले स्ट्रक्चर में डिफरेंस दिख रहा है। ये देखो डबल बॉन्ड कैसे एक यहाँ था, अब डबल बॉन्ड यहाँ आ गया, तो डिफरेंस है। बट ओवरऑल आप चाहे रिंग वैसी बनाओ एंटी क्लॉकवाइज की क्लॉकवाइज, वो एक ही फर्क पड़ता है। बट ये रेजोनेंस कहलाया। तो इसमें क्या हुआ, ऑक्सीजन एक ऐसा ग्रुप था जो कि सिस्टम से अटैच था और सिस्टम से अटैच्ड होने के वजह से उसने क्या किया, सिस्टम को अपने इलेक्ट्रॉन्स दिए। और जब उसने सिस्टम को अपने इलेक्ट्रॉन्स दिए तो सिस्टम ने उस इलेक्ट्रॉन को अपने ऊपर घुमाया। That is known as mesomeric effect. पहली बात तो घुमाना is known as resonance और उसका इलेक्ट्रॉन देना और इलेक्ट्रॉन का घूमना, this is known as mesomeric effect. ठीक है, तो अब इस पूरे मेसोमेरिक इफेक्ट की अगर तुम डिटेल्ड स्टडी करो तो इस पूरे मेसोमेरिक इफेक्ट की स्टडी से तुम लोगों को क्या शिक्षा प्राप्त होती है कि जब जब इवन ये कंक्लूजन है, ये आप लोगों का एक कंक्लूजन है, इस कंक्लूजन को हम लोगों को याद रखना है कि जब भी कोई ऐसा सिस्टम है जिस सिस्टम से आप लोगों का ग्रुप अटैच्ड है और वो ग्रुप क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन्स डोनेट कर रहा है, तो इलेक्ट्रॉन्स, वो भी स्पेशली मैं बेंजीन रिंग के रिस्पेक्ट में बात कर रही हूँ, अगर वो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है तो तुम चेक करो बेंजीन रिंग में वो इलेक्ट्रॉन्स कहाँ कहाँ गए। तो तुम अगर इस नजर से देखोगे तो बेंजीन रिंग के पास ऑर्थो मेटा पैरा, ये टोटल तीन पोजीशंस होती हैं। तो अगर मैं इस रिस्पेक्ट में मैं यहाँ बोलूँ कि ये मेरी वो कार्बन है जिससे मेरा अल्कोहल अटैच्ड है, तो उसके आजू बाजू वाली ये दोनों पोजीशंस क्या कहलाएँगी, ऑर्थो। मतलब फंक्शनल ग्रुप जिस कार्बन से अटैच्ड होता है उसके आजू बाजू वाली पोजीशंस क्या कहलाती हैं, ऑर्थो। उन ऑर्थो के बाजू वाली पोजीशंस क्या कहलाती हैं, मेटा। और मेटा के बाद जो एक पोजीशन ऑब्वियसली बच गई that would be known as para. तो अगर मैं तुमसे कहूँ कि ये कौन सी पोजीशन है जहाँ पे ये माइनस यानी कि इलेक्ट्रॉन आया, तो तुम कहोगे दिस इज नोन एज आप लोगों की ऑर्थो पोजीशन। मैं कहूँगी कि ये कौन सी पोजीशन है जहाँ पे अगेन माइनस आया, सो you will say कि ये मैडम पैरा पोजीशन है। और ये अगेन कौन सी पोजीशन है मैडम, ये अगेन ऑर्थो पोजीशन है। तो इससे सीख क्या मिल रही है, इससे सीख ये मिल रही है कि जब भी कोई ऐसा ग्रुप अगर बेंजीन रिंग से जुड़ा हो जो ग्रुप बेंजीन रिंग को इलेक्ट्रॉन देने का काम करता है, तो बेंजीन रिंग के इसमें टोटल पाँच पोजीशंस होती हैं, ठीक है। आउट ऑफ that five positions सिर्फ तीन ही पोजीशंस ऐसी होती हैं जहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स रिंग में आते हैं, दो ऑर्थो पे और एक पैरा पे। मेटा को कभी इलेक्ट्रॉन नहीं मिल पाता है, ठीक है, यहाँ पे मेटा को कभी भी इलेक्ट्रॉन नहीं मिल पाता है। तो इससे मैं कंक्लूजन क्या लिख सकती हूँ कि जब भी आप लोगों ने when a group विच प्लस एम वाला अगर हम लोगों ने क्या करके रखा है, अटैच्ड करके रखा है किस चीज को, आप लोगों के बेंजीन रिंग को, तो ऐसे केस में क्या हो जाएगा, आप लोगों का, अ, ऑर्थो पोजीशंस कितनी है, दो, और एक पैरा पोजीशन, इस दो ऑर्थो और एक पैरा पोजीशन को क्या मिलेंगे, इलेक्ट्रॉन्स रिसीव हुए मिलेंगे, इलेक्ट्रॉन्स मिलेंगे। और जो आपकी मेटा पोजीशन है that will be deprived of what, आप लोगों का इलेक्ट्रॉन्स, वो इलेक्ट्रॉन से डिप्राइव्ड रह जाएगी, उसको इलेक्ट्रॉन्स नहीं मिलेंगे। क्यों नहीं मिलेंगे? अरे दिख रहा है ना ऊपर कि नहीं घूम रहे इलेक्ट्रॉन, नहीं मिलेंगे का मैं क्या कर सकती हूँ, नहीं मिल रहे हैं। तो it means सिर्फ, अ, दो ऑर्थो और एक पैरा पोजीशन सी आप लोगों की क्या होती हैं, इलेक्ट्रॉन रिच पोजीशंस कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं? इलेक्ट्रॉन रिच आपकी पोजीशंस। क्या ये पॉइंट समझ में आया? ठीक है, तो प्लस एम इफेक्ट से क्या सीखा कि बेंजीन रिंग से जब भी ऐसा ग्रुप अटैच्ड है जो बेंजीन रिंग को इलेक्ट्रॉन दे रहा है, तो इससे क्या शिक्षा मिलेगी कि वो बेंजीन रिंग को इलेक्ट्रॉन सप्लाई कर रहा है, यानी कि वो आपके जो प्लस एम ग्रुप है वो बेंजीन रिंग के लिए कैसे ग्रुप होंगे, एक्टिवेटिंग ग्रुप होंगे। कैसे ग्रुप कहलाएँगे? एक्टिवेटिंग ग्रुप कहलाएँगे। ठीक है, एक्टिवेटिंग ग्रुप कहलाएँगे। फॉर, फॉर, अभी फॉर के आगे मैं डैश छोड़ देती हूँ, ठीक है, इसको समझाती हूँ फिर हम लोग आगे बात करते हैं। वो एक्टिवेटिंग ग्रुप कहलाएँगे। ठीक है, अच्छा, अब लेकिन एक सबसे जरूरी सूचना, हम लोग आगे रिएक्शन सीखेंगे, रिएक्शन मैकेनिज्म पढ़ेंगे। हो ऐसा रहा है कि लेट से तुम लोगों के पास ये फिनॉल है, इस फिनॉल पे मैंने एक पॉजिटिव चार्ज्ड स्पीशीज ऐड की। आगे मैकेनिज्म में तुम ऐड करोगे, अभी हो सकता है तुम्हें चीजें समझ में ना आए, बट धीरे धीरे जैसे जैसे चीजें बार बार रिपीट होती जाएँगी तुम्हारे दिमाग में ऑटोमेटिकली फिट हो जाएगा। अभी नया है ना। मैं क्या करना चाहती हूँ, इस बेंजीन रिंग पे इस पॉजिटिव स्पीशीज को अटैच करना चाहती हूँ। तो अपने खुद के भेजे से सोचो, ये पॉजिटिव स्पीशीज को out of five positions in benzene ring इसको किसी एक पोजीशन पे जाके चिपकने का है। तो ये किस पोजीशन पे जाके खुद को चिपकाएगा? ये पॉजिटिव स्पीशीज बेंजीन की उस पोजीशन पे जाके चिपकेगी जहाँ पे इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी हाई होगी। ठीक है, ये पॉजिटिव चार्ज वाली स्पीशीज, पॉजिटिव चार्ज वाली स्पीशीज मतलब मैं बात कर रही हूँ लेट से ई प्लस, ये ई प्लस खुद को कहाँ पे जाके अटैच करेगी? ये ई प्लस खुद को कहाँ पे जाके अटैच करेगा? ठीक है, willing to attach itself, willing to attach itself at, at that positions of ring which are, which have, Which have high electron density, जिनकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जहाँ पर क्या है, ज़्यादा है, ये वहाँ पे खुद को अटैच करना पसंद करेगी। तो अब तुम खुद सोचो कि हमें कैसे पता मैडम कि कहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा है। कोई पोजीशन हेलो बोल के तो बताती नहीं है कि मेरे पास देख देख इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा है। तो हम ये देखते हैं कि बेंजीन रिंग पे ग्रुप कैसा अटैच्ड है। तो मुझको दिख रहा है कि बेंजीन रिंग पे तो एक ओ एच अटैच है और ओ एच तो एक प्लस एम ग्रुप है। और अभी अभी मैंने बताया कि जब जब आपके पास प्लस एम ग्रुप होता है तो इलेक्ट्रॉन्स की जो डेंसिटी होती है वो कहाँ पे हाई होती है, इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी दो ऑर्थो पोजिशंस पे हाई होती है और आप लोगों की एक पैरा। तो डेफिनेटली ये जो आने वाला पॉजिटिव चार्ज स्पीशीज है ये खुद को या तो ऑर्थो पोजिशन पे अटैच करवाना पसंद करेगा या तो पैरा पे, बट नेवर एट मेटा। वो खुद को मेटा पे ले जाना पसंद नहीं करेगा। कुछ एक्सेप्शनल केसेस आगे हो सकते हैं बट उनमें भी रीजन वगैरह होता है, steric hindrance and all, but अभी फिलहाल इन जनरल अगर मैं बात करूँ तो। लेकिन इमेजिन अगर इसी फिनॉल पे तुम्हें कोई निगेटिवली चार्ज्ड स्पीशीज लगानी है, जो कि एक डिफिकल्ट टास्क है। क्यों एक डिफिकल्ट टास्क है? रिंग के ऊपर खुद निगेटिव चार्ज घूम रहा है, राइट? फिनॉल ओ एच ग्रुप की वजह से रिंग के ऊपर खुद एक निगेटिव चार्ज घूम रहा है और तुम एक निगेटिव चार्ज को लेकर भी आ रहे हो, तो निगेटिव निगेटिव रिपल्शन, तो वो वैसे खुद बहुत डिफिकल्ट टास्क है, बट यूजुअली ऐसा हम कर सकते हैं, ठीक है, बट ऐसा हम कर सकते हैं, ठीक है। मैं क्या कह रही हूँ, बेंजीन रिंग के ऊपर अभी खुद इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे हैं ऑर्थो पोजिशन पे, मेटा पोजिशंस पे, राइट? तो किसी भी रिंग पे अगर पहले से निगेटिव चार्ज है और आप जिसको इनकमिंग में लेकर आ रहे हो, अगर वो भी आप लोगों का कैसा रहा, आप लोगों का निगेटिवली चार्ज रहा, तो ऐसे में डिफिकल्टी आएगी, बिल्कुल आएगी। क्यों आएगी? क्योंकि निगेटिव पे तुम निगेटिव अटैच करना चाह रहे हो, है ना। निगेटिव निगेटिव एक दूसरे को क्या करेंगे, आप लोगों का रिपल करने की कोशिश करेंगे। परंतु, परंतु आप ये बात याद रखना, ये चीज डिफिकल्ट जरूर है कि निगेटिव जगह पे किसी निगेटिव को रखा जाए, बट ये इम्पॉसिबल नहीं है, ठीक है, ये इम्पॉसिबल नहीं है। कुछ ड्रास्टिक कंडीशंस के अंतर्गत, जैसे हाई टेम्परेचर, हाई प्रेशर के अंतर्गत आप ये चीजें करा सकते हो, ठीक है, ये सारी चीजें आप करा सकते हो, बराबर। बट अगर एक रिंग पहले से निगेटिव चार्ज है तो निगेटिव चार्ज में अगर आप निगेटिव लाने की कोशिश करोगे तो ये चीज क्या होती है, क्वाइट डिफिकल्ट होती है। ये क्वाइट क्या होती है, डिफिकल्ट होती है। क्यों? क्योंकि आने वाला भी निगेटिव और रिंग भी ऑलरेडी निगेटिव, ठीक है।
अच्छा, तो ये याद रखना, हम कैसे डिसाइड करते हैं कि प्रोडक्ट ऑर्थो बनेगा कि प्रोडक्ट आपका पैरा बनेगा। हम इस बात से डिसाइड करते हैं कि आपकी रिंग के ऊपर कौन सा ग्रुप अटैच्ड है। अगर ग्रुप प्लस एम में है तो वो सपोर्ट करेगा कौन से वाले प्रोडक्ट को, ऑर्थो या फिर पैरा के प्रोडक्ट को। लेकिन अगर मान लेते हैं कौन सा पॉइंट चल रहा था हम लोगों का, ये फिफ्थ पॉइंट, कि आपने बेंजीन रिंग से कोई ऐसा ग्रुप लगा के रखा है जो बेंजीन रिंग को इलेक्ट्रॉन देने में कतई इच्छुक नहीं है, बल्कि जो बेंजीन रिंग के इलेक्ट्रॉन्स हैं वो खुद बेंजीन रिंग के पाई इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। अब तुम पूछोगे मैडम बेंजीन के पास इलेक्ट्रॉन किधर को है, तो बेंजीन के पास भी इलेक्ट्रॉन्स है, पाई इलेक्ट्रॉन्स है। जैसे मान लेते हैं मैंने बेंजीन रिंग से कीटोन लगा के रखा है, तो कीटोन एक माइनस एम ग्रुप है। क्यों माइनस एम ग्रुप है? देखो, क्योंकि बेंजीन जिस ग्रुप के एटम से अटैच्ड है, ठीक है, ये अटैचमेंट है, ये क्या है, अटैचमेंट है। मैं अभी कुछ इलेक्ट्रॉन का डिस्प्लेसमेंट नहीं दिखा रही हूँ, अटैचमेंट है हैविंग डबल बॉन्ड। एक अटैचमेंट एटम जिस कार्बन जिस एटम से अटैच्ड है ग्रुप के, उसके पास क्या है, डबल बॉन्ड है। तो इस डबल बॉन्ड की वजह से ये कौन सा इफेक्ट शो करेगा, माइनस आई इफेक्ट शो करेगा। अब माइनस आई इफेक्ट कैसे शो किया जाता है, how, minus आई का मतलब कैसे? तो माइनस आई में का मतलब ये है कि जो ग्रुप आपने बाहर लगा के रखा है वो रिंग से इलेक्ट्रॉन खींच रहा है। वो क्या कर रहा है, आप लोगों की रिंग से इलेक्ट्रॉन खींच रहा है। कैसे वो रिंग से इलेक्ट्रॉन खींच रहा है? इसमें भूखा भेड़िया कौन है? इसमें भूखा भेड़िया है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन बोल रहा है कि ये जो दोनों के दोनों पाई इलेक्ट्रॉन है ला मुझको दे दे। अब अगर इमेजिन करो ये दोनों पाई इलेक्ट्रॉन्स आप लोगों के कौन लेकर चला गया, अगर ये दोनों पाई इलेक्ट्रॉन्स अगर आप लोगों के ऑक्सीजन लेके चला गया तो पहली बात तो सिंगल बॉन्ड बन जाएगा, और ऊपर से ओ के ऊपर दो लोन पेयर तो ऑलरेडी थे, एक और आ जाएगा और उसकी वजह से निगेटिव चार्ज। अब जो आपकी रिंग है, रिंग में जो दूर के डबल बॉन्ड है वो तो वैसे के वैसे ही रहेंगे, लेकिन जो बेचारा ये वाला डबल बॉन्ड था ना तुम लोगों का, ये वाला डबल बॉन्ड, ये वाला जो आप लोगों का डबल बॉन्ड है जो कि पास में है उस कार्बन के जिससे आपने ऑक्सीजन कनेक्ट करके रखा है, इसकी शामत आ जाएगी। कैसे इसकी शामत आ जाएगी? इस बेचारे को अपने पाई इलेक्ट्रॉन्स देने पड़ेंगे यहाँ पर। क्यों देने पड़ेंगे? अगर वो ऐसा नहीं कर रहा है तो देखो इस कार्बन के कितने बॉन्ड्स बन रहे हैं, सिर्फ तीन, तो ऐसे में इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो जाएँगे और अब जो डबल बॉन्ड है वो यहाँ बनेगा। ठीक है, डबल बॉन्ड बनाने से बेसिकली नुकसान किसका हुआ, इसका हुआ। क्यों इसका नुकसान हुआ? क्योंकि पहले उसके पास पाई बॉन्ड था और अब नहीं है। इस कार्बन का नुकसान हुआ क्या? इसका नहीं हुआ, क्योंकि इसके पास पहले भी डबल बॉन्ड था और उसके पास स्टिल अभी भी डबल बॉन्ड है। तो ऐसे में अब बेंजीन रिंग पे कौन सा चार्ज घूम रहा है? पॉजिटिव, क्योंकि आपने बेंजीन रिंग से इलेक्ट्रॉन ले लिया।
अब इस पॉजिटिव चार्ज की डिफिशियंसी को पूरा कैसे किया जाए? अब जैसे ऊपर वाले एग्जाम्पल में तो निगेटिव चार्ज घूम रहा था, निगेटिव चार्ज क्या करता था, आगे वाले जगह पर बॉन्ड बना लेता था, बट यहाँ तो पॉजिटिव चार्ज घूम रहा है। तो पॉजिटिव चार्ज की डिफिशियंसी को कैसे पूरा किया जाता है? पॉजिटिव चार्ज की डिफिशियंसी कुछ इस प्रकार से पूरी होती है कि जो आगे वाला पाई बॉन्ड होता है वो अपने इलेक्ट्रॉन्स, उसको दया आ जाती है और वो आगे सप्लाई कर देता है कि जा भाई मैं अपने पे पॉजिटिव रख लेता हूँ, लेकिन तेरा पॉजिटिव मैं हटा देता हूँ। ठीक है, मैं अपने पे आ, क्या रख लेता हूँ, आप लोगों का पॉजिटिव रख लेता हूँ, बट मैं तेरे ऊपर से पॉजिटिव क्या कर देता हूँ, हटा देता हूँ। दयावान है ना बेचारा, वो हटा देता है। तो ऐसे में क्या होगा, देखो यहाँ पे बॉन्ड आ जाएगा, ये वाला वैसी का वैसी, ये जो बाजू में आपका double bond C, single bond O negative, और ये जो आर है ये भी वैसे का वैसी। अब लेकिन बॉन्ड कहाँ आ गया पॉजिटिव, अब ये पॉजिटिव यहाँ आ गया। अब इस पॉजिटिव वाले पे फिर से एक इंसान को दया आई, कौन है वो, ये वाले पाई इलेक्ट्रॉन्स। वो बोलते हैं कि जा भाई हम तेरी डिफिशियंसी को पूरा कर देते हैं, ठीक है। और ये चीज क्या हो जाएगी आप लोगों की, इसमें कन्वर्ट हो जाएगी कि ये आप लोगों के पास रिंग है, यहाँ पे बॉन्ड, यहाँ पे बॉन्ड, और फिर इसके ऊपर पॉजिटिव, और यहाँ पे डबल बॉन्ड सी, यहाँ पे ओ नेगेटिव और यहाँ पर आर, ठीक है। अब अगेन इस पॉजिटिव की डिफिशियंसी को कौन पूरा करेगा, ये नियरेस्ट पाई इलेक्ट्रॉन्स। तो इनडायरेक्टली तुमको रेजोनेंस तब तक करनी रहती है जब तक तुम अपने ओरिजिनल स्ट्रक्चर के पास वापस ना आ जाओ। ओरिजिनल स्ट्रक्चर का ये मतलब नहीं है कि पहले मैडम देखो ना बॉन्ड क्लॉकवाइज थे, अब तो देखो ना मैडम बॉन्ड एंटी क्लॉकवाइज हो गए, ये नहीं, ठीक है, ऐसे नहीं। ये ओरिजिनल स्ट्रक्चर मतलब वापस से सारे पॉजिटिव और सारे निगेटिव चार्जेस अब क्या हो चुके हैं, हट चुके हैं। तो इससे क्या देखने को मिल रहा है कि जब मैंने कोई ऐसा ग्रुप लगाया जो रिंग से इलेक्ट्रॉन खींच रहा था, तो रिंग से इलेक्ट्रॉन खींचने वाले ग्रुप ने पहली बात तो रिंग के ऊपर कौन सा चार्ज घुमवाया, पॉजिटिव चार्ज घुमवाया। अब ये पॉजिटिव चार्ज उसने कहाँ कहाँ घुमवाया वो चेक करो। तो अगेन तुम्हारा वही जवाब होगा मैडम ऑर्थो पे घुमवाया और पैरा पे घुमवाया। तो बेसिकली मैंने जो इतने सारे अभी ये प्रवचन लिखे या प्रवचन जो बोले, इस प्रवचनों का कंक्लूजन क्या निकला? इन सारे प्रवचनों का पहला कंक्लूजन ये निकला कि जब भी आप लोगों की बेंजीन रिंग से कोई माइनस एम वाला ग्रुप अटैच होता है तब आप लोगों के इसमें, एक मिनट, हेलो, अच्छा मेरे को आई थी आवाज़, मैं ऊपर हूँ क्योंकि, हम्म ठीक है ना, हम्म ठीक है, तो रिंग के ऊपर कैसा है, आपने अगर एक ऐसा ग्रुप लगा के रखा है जो इलेक्ट्रॉन खींच रहा है, तो इलेक्ट्रॉन खींचने वाला ग्रुप बताओ क्या कर देता है, आपकी उस रिंग पे पॉजिटिव चार्ज को वो क्या करता है, सर्कुलेट करवाता है। किस चार्ज को सर्कुलेट करवाता है, पॉजिटिव चार्ज को सर्कुलेट कराता है। कौन सी पोजीशंस पे सर्कुलेट कराता है, और दो ऑर्थो पोजीशंस पे and one meta position, sorry one para position पे। यानी कि अब ये जो पोजीशंस हैं, ये पोजीशंस क्या हो चुकी हैं, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट। तो हमेशा अपने दिमाग में ऐसा याद रखना कि नहीं भैया हमेशा ऑर्थो और पैरा तो इलेक्ट्रॉन रिच होती है, ऐसा नहीं होता। आप ऑर्थो को और पैरा को हमेशा के लिए इलेक्ट्रॉन रिच नहीं कह सकते। कौन सा ग्रुप उस रिंग से अटैच्ड है वो डिसाइड करता है कि ऑर्थो और पैरा पोजीशन रिच होंगी कि डेफिशिएंट होंगी। तो फिलहाल अगर माइनस एम ग्रुप है तो ऑर्थो और पैरा क्या हो जाती है, इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट हो जाती है, और उसके कंपेयर में जो दो मेटा पोजीशंस होती हैं, ये दोनों मेटा पोजीशन कंपैरेटिवली क्या हो जाती है, कंपैरेटिवली क्या हो जाती है, इलेक्ट्रॉन रिच। कंपैरेटिवली क्या हो जाती है, इलेक्ट्रॉन रिच। अब ध्यान से मेरे इस बातचीत को समझना। पहले मेरे पास दस रुपए थे और प्रियांशु के पास मान लेते दस रुपए थे, इक्वल इक्वल। अब मान लेते हैं प्रियांशु के पास से किसी ने दो रुपए निकाल लिए, तो उसके पास कितने हो गए, आठ, मतलब वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो गया। मेरे पास से किसी ने कोई पैसे नहीं निकाले, मैं जो कि त्यों हूं, बट अगर मैं कंपैरिजन करूं प्रियांशु के रिस्पेक्ट में, रिलेटिवली मैं अगर कंपैरिजन करूं, तो राइट now उसके कंपैरिजन में अभी मैं इलेक्ट्रॉन रिच हूं, क्योंकि मेरे पास दस इलेक्ट्रॉन मतलब दस रुपए हैं। इंडिविजुअली अगर मैं एब्सोल्युटली चेक करूं तो ना तो मेरे इसमें इलेक्ट्रॉन बढ़े हैं ना तो मेरे इसमें इलेक्ट्रॉन घटे हैं, बट कंपैरेटिवली अगर मैं चेक करूं तो प्रियांशु के रिस्पेक्ट में मैं इलेक्ट्रॉन क्या हो गई हूँ, रिच हो गई हूँ, राइट। तो ऐसा दिमाग में बिल्कुल मत रखना कि हमेशा ऑर्थो पैरा इलेक्ट्रॉन रिच होती हैं, क्योंकि कई लोगों को लगता है आप कौन सा ग्रुप अटैच कर रहे हो वो ग्रुप डिसाइड करता है। अगर आपने माइनस एम लगा के रखा है तो वो ऑर्थो पोजिशंस को पैरा पोजिशन को डेफिशिएंट बनाने का काम करता है कंपैरेटिव टू मेटा, ठीक है, याद रखोगे। और अब ऐसे केस में अगर आप लोगों के रिंग से कोई माइनस एम ग्रुप जुड़ा हुआ है और अब आप मान लेते हैं कोई पॉजिटिव स्पीशीज भेजोगे तो वो पॉजिटिव स्पीशीज क्या वहाँ जाना पसंद करेगी? ना, उसको वहाँ जाना पसंद नहीं होगा। क्यों? क्योंकि रिंग पे ऑलरेडी पॉजिटिव चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज और एक और आ रहा है, पॉजिटिव तो आ ही इसीलिए रहा है कि काश मुझे कोई निगेटिव मिल जाए और उसके साथ मैं बॉन्ड बना लूं, राइट। पॉजिटिव पॉजिटिव से शादी करने नहीं आ रहा है, पॉजिटिव को क्या चाहिए कि एक अच्छा खासा पैसेदार, पैसे वाला इंसान चाहिए, और रिंग पहले से ही फटीचर है, गरीब है, तो वो उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है उसको उस रिलेशनशिप में, ठीक है। तो ऐसे में अब अगर रिंग पर माइनस एम ग्रुप लगा है, इसका मतलब रिंग क्या बन गई है, पॉजिटिव। तो रिंग खुद को, मतलब रिंग के प्रति कौन अट्रैक्ट होगा, रिंग से कोई निगेटिव चार्ज वाली स्पीशीज अट्रैक्ट होगी, और निगेटिव वाली बोलेगी जा मैं अपने इलेक्ट्रॉन तुझको देता हूं, चल अपन दोनों आपस में बॉन्ड बना लेते हैं।
ठीक है, तो किस प्रोसेस में कौन सी चीज डिफिकल्ट होती है और कौन सी चीज इजी होती है, ये डिसाइड करने का हक होता किसके पास है? ये डिसाइड करने का हक होता है आप लोगों के, आप लोगों के ग्रुप अटैच्ड को। जो ग्रुप आप अटैच करके रखते हो, ग्रुप डिसाइड करता है कि रिंग पर इस बार किसी निगेटिव का जाना इजी होगा कि किसी पॉजिटिव का जाना इजी होगा। ठीक है, वो ग्रुप डिसाइड करता है। तो ऐसा कतई मत सोचना कि हमेशा निगेटिव चार्ज को रिंग पे लगाना डिफिकल्ट होता है, ऐसा नहीं है। रिंग पे निगेटिव चार्ज को लगाना डिफिकल्ट नहीं होता है। ठीक है, डिपेंड कि आपने क्या लगाया हुआ है, रिंग से माइनस एम जुड़ा है कि प्लस एम जुड़ा है, पहले वो सोचना। तो ये पूरी प्रवचन थी आपके माइनस एम और प्लस एम के बारे में। एक पॉइंट हमेशा याद रखोगे कि अगर किसी ने तुमसे पूछा कि इंडक्टिव इफेक्ट और आप लोगों का जो मेसोमेरिक इफेक्ट है दोनों में क्या अंतर है, तो एक हमेशा याद रखना, इंडक्टिव इफेक्ट सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स को इन्वॉल्व करता है और मेसोमेरिक इफेक्ट स्ट्रिक्टली आप लोगों के पाई इलेक्ट्रॉन्स को ही इन्वॉल्व करता है। पॉइंट नंबर टू, आपका inductive effect distance dependent quantity है। मैंने पहले क्लास में भी बताया था कि यूजुअली तीन कार्बन के बाद वो खत्म हो जाता है, बट आप लोगों का मेसोमेरिक इफेक्ट तब तक ऑपरेट होता है जहाँ तक कॉन्जुगेशन है। ठीक है, मतलब अगर कॉन्जुगेशन चलती ही जा रही है, चलती ही जा रही है, चलती ही जा रही है, तो मेसोमेरिक इफेक्ट भी चलता ही जाएगा, चलता ही जाएगा, चलता ही जाएगा, वो रुकेगा नहीं। ठीक है, कॉन्जुगेशन जहाँ तक है, और जिस पॉइंट पे कॉन्जुगेशन खत्म हो गई तो मेसोमेरिक इफेक्ट खुद को आगे प्रोपोगेट नहीं कर सकता। मैंने लास्ट क्लास में ही बताया था कि अगर आपको क्या करना है, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स ड्रॉ करने हैं, तो ये आपके लिए बहुत जरूरी है कि alternate sigma double sigma double sigma double sigma double sigma pi sigma pi होना चाहिए, या फिर positive negative free radical vacant orbital negative कुछ तो होना चाहिए, लोन पेयर कुछ तो होना चाहिए, बट कॉन्जुगेशन होनी चाहिए। जिस पॉइंट पे कॉन्जुगेशन ब्रेक हो गई, आप भूल जाओ कि मेसोमेरिक इफेक्ट आगे जाएगा। तो इंडक्टिव डिस्टेंस डिपेंडेंट क्वांटिटी है, ठीक है, और आप लोगों का मेसोमेरिक डिस्टेंस डिपेंडेंट क्वांटिटी नहीं है। ठीक है, मेसोमेरिक पाई इलेक्ट्रॉन्स और लोन पेयर दोनों पे ऑपरेट होता है, और इंडक्टिव स्पेसिफिकली किस पे होता है, आपके सिर्फ सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स पर। ठीक है, अगर मैं कंपैरिजन करूँ कि inductive effect versus mesomeric effect, तो इंडक्टिव इफेक्ट को वीक कंसिडर किया जाता है रिलेटिवली। ठीक है, कुछ कुछ जगहें आपको ऐसी दिख जाएँगी जहाँ पे हम लोग मेसोमेरिक इफेक्ट को वीक मानते हैं और इंडक्टिव को स्ट्रॉन्ग मानते हैं, right. But usually, usually inductive effect weak होता है और उसके कंपेयर में हम प्रायोरिटी पे किसको रखते हैं, मेसोमेरिक इफेक्ट को रखते हैं। ये आप लोगों का कैसा इफेक्ट होता है, ये स्ट्रॉन्ग इफेक्ट होता है।
पॉइंट नंबर चार, आपका जो इंडक्टिव इफेक्ट है ये सैचुरेटेड कंपाउंड्स में भी लग सकता है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता कि सिंगल बॉन्ड मतलब डबल बॉन्ड है नहीं है, या फिर ये अनसेचुरेटेड में भी लग सकता है। लेकिन आपका जो मेसोमेरिक इफेक्ट है इसको स्ट्रिक्टली कॉन्जुगेटेड यानी कि डबल सिग्मा ये वाले कंपाउंड होना ही होना, कॉन्जुगेटेड सिस्टम चाहिए। अगर पूरा सिस्टम सिर्फ और सिर्फ सिग्मा वाला है तो ये ऑपरेट नहीं होगा, सिर्फ कॉन्जुगेशन होनी चाहिए। अब वो कॉन्जुगेशन हो सकता है पॉजिटिव निगेटिव की हो तो भी चलेगा, सिग्मा है लेकिन पॉजिटिव निगेटिव की कॉन्जुगेशन है तो भी चलेगा, लेकिन कॉन्जुगेशन होनी चाहिए या फिर वहाँ पे अनसेचुरेशन होनी चाहिए। अगर कॉन्जुगेशन भी नहीं है और आप लोगों ने सिर्फ और सिर्फ वहाँ पे सिग्मा बॉन्ड्स बना के रखे हैं तो मेसोमेरिक इफेक्ट वहाँ पे काम नहीं करेगा। ये प्रायोरिटी ऑर्डर तुमको याद रखना है कि जनरली हम लोग क्या करते हैं, मेसोमेरिक इफेक्ट को ज़्यादा प्रायोरिटी देते हैं as compare to hyper conjugation and as compare to आप लोगों का क्या कहते हैं इंडक्टिव। ठीक है, अब आगे आते हैं सेकंड में आपका। देखो सेकंड वाली चीज कैसी है कि आप लोगों का, आपने अभी ऊपर ऊपर देखा कि चाहे मैं प्लस एम की बात करूँ या चाहे मैं माइनस एम की बात करूँ, निगेटिव चार्ज कभी भी मेटा पोजिशन पे नहीं आया, या फिर जो पॉजिटिव चार्ज था वो भी कभी मेटा पोजिशन पे नहीं आया। तो आप लोगों का जो प्लस एम का जो इफेक्ट होता है ना, वो कभी भी ऑपरेट नहीं करता है किस चीज पे, आप लोगों के मेटा पोजिशन पर। ठीक है, वो कभी भी ऑपरेट नहीं करता है किस चीज पे, आप लोगों की मेटा पोजिशन पर। मेटा पोजिशन पे वो कभी ऑपरेट नहीं करता। ये बात तुम लोगों को बहुत अच्छे से याद रखनी है। आगे जब हम एसिडिटी और बेसिसिटी को कंपेयर करेंगे तो उस वक्त स्टूडेंट से सबसे ज़्यादा गलती होती है कि वो लोग मेटा पोजिशन पे भी रेजोनेंस लगा देते हैं। रेजोनेंस यानी कि यही मेसोमेरिक इफेक्ट। कई बुक्स में प्लस एम को प्लस are कहा जाता है, डजेंट मैटर मच। ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। पॉइंट नंबर थ्री में आना है। पॉइंट नंबर थ्री, जैसे मैंने ये कहा कि स्टार्टिंग में ही प्लस एम का ऐसा कोई रिलेशनशिप नहीं होता कि मैं ग्रुप अगर कोई प्लस एम वाला है तो वो ग्रुप प्लस आई वाला भी होगा। ठीक है, अगर कोई ग्रुप प्लस एम का है तो जरूरी नहीं है कि वो प्लस आई होगा, वो आपका माइनस आई भी हो सकता है। जैसे आपका जो ओ एच है, अगर मैं ओ एच यानी कि अल्कोहल को देखूँ तो मेसोमेरिक की नज़र से ये प्लस एम है, लेकिन इंडक्टिव की नज़र से ये माइनस आई है, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिव स्पीशीज है ना, इलेक्ट्रॉन खींचने की कोशिश करेगी। अच्छा, सिमिलरली अगर मैं एन एच टू की नज़र से देखूँ तो क्योंकि नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर है तो ये प्लस एम होगा, लेकिन नाइट्रोजन तो इलेक्ट्रोनेगेटिव स्पीशीज है तो ये तो फिर माइनस आई होना चाहिए। तो there are certain groups which are both plus M as well as minus I. So in that case आपको प्रायोरिटी किसको देनी है, आपको प्लस एम को ज़्यादा प्रायोरिटी देनी है। आप ये मान के चलोगे कि आपका प्लस एम ज़्यादा डोमिनेटिंग फैक्टर है एज कंपेयर टू आप लोगों के माइनस आई।
बट अभी मैं बात करती हूँ हेलोजेंस की। हेलोजेंस में जैसे कि आप लोगों के पास क्या होता है, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, उनके ऊपर लोन पेयर होते हैं। तो लोन पेयर की वजह से उन लोगों ने प्लस एम देना चाहिए, बिल्कुल देना चाहिए, देते भी हैं, बट क्योंकि वो इलेक्ट्रोनेगेटिव भी होते हैं काफी हद तक, तो इन्होंने माइनस आई भी देना चाहिए, बिल्कुल देना चाहिए। तो हेलोजेंस के केस में इनका जो माइनस आई इफेक्ट होता है वो ज़्यादा डोमिनेटिंग हो जाता है, only in case of halogens. So these are the some points which you have to keep in mind, ठीक है। अच्छा, अब उसके अलावा एक और पांचवा पॉइंट मैंने क्या बताया तुम लोगों को कि आप लोगों को प्लस एम वाला इफेक्ट दो रीजंस की वजह से देखने को मिलता है। या तो सिस्टम से जो एटम अटैच्ड है उस एटम पर या तो क्या होता है, डबल बॉन्ड होता है, सॉरी लोन पेयर होते हैं, या तो निगेटिव चार्ज होता है। बट एक एक्सेप्शन भी है, वो एक्सेप्शन क्या है, अल्काइल ग्रुप, जैसे कि मिथाइल, इथाइल टाइप के लोग, ये लोग भी रेजोनेंस दे देते हैं, ठीक है। लेकिन अगर कोई तुमसे ये पूछेगा कि मान लेते हैं एक ग्रुप है जो प्लस एम शो कर रहा है, लेकिन वो प्लस एम शो कर रहा है ड्यू टू लोन पेयर्स, जैसे बेंजीन रिंग विथ ओ एच, तो बेंजीन रिंग में क्योंकि ओ अटैच्ड है और ओ के पास क्योंकि लोन पेयर है तो उसका प्लस एम किसकी वजह से हुआ, लोन पेयर की वजह से हुआ। तो लोन पेयर्स की वजह से जो प्लस एम होता है that is more powerful as compare to the plus M due to alkyl groups. Alkyl groups की वजह से होने वाले प्लस एम क्या होते हैं, कमजोर होते हैं एज कंपेयर टू जो आप लोगों के लोन पेयर्स की वजह से हो रहे हैं, ठीक है। कुछ ग्रुप्स याद रखना ध्यान से। अच्छा, उसके अलावा एक पॉइंट और है कि अगर मान लेते हैं कि कुछ आप लोगों के some groups are such that, some groups are such that, uh, क्या लिखना चाहिए, that some groups are such that who delocalize, delocalize का मतलब अपने इलेक्ट्रॉन्स को फैलाना, who delocalize their electron on ring, on ring as well as on their group, their group also. इसका मतलब समझते हैं लाइन का। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास ये बेंजीन रिंग है, इस बेंजीन रिंग से मैंने ये जोड़ के रखा है ओ एच, ठीक है। अब अगर मैं तुमसे पूछूँगी कि ये जो ओ के ऊपर के लोन पेयर्स हैं ये कॉन्जुगेशन में जा रहे हैं कि नहीं जा रहे, तो तुम यहाँ पे बोलोगे कि यस इन कॉन्जुगेशन बराबर ये वाली चीज, ठीक है, बट ओनली ऑन रिंग साइड, ठीक है, ओनली ऑन रिंग साइड, सिर्फ रिंग को ये कॉन्जुगेशन मिल रहा है, मतलब ऑक्सीजन के लोन पेयर पे सिर्फ रिंग का हक है, परंतु बाजू में राइट साइड हाइड्रोजन को तो दे नहीं सकता, है ना। लेकिन अगर मान लेते हैं आपके पास कोई एक ऐसा सिस्टम होता जैसे कि, अ, इमेजिन करो कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, एक मिनट नहीं, कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन नहीं लिखना चाहिए, फिर तो वो माइनस एम में आ जाएगा, ठीक है, इसको लिखना चाहिए ऑक्सी, अरे यार, oxygen carbon double bond oxygen और यहाँ पे सी एच थ्री। अब बताओ, तो अभी पहली बात तो ये प्लस एम है कि माइनस एम? कई लोग इसको माइनस एम की कैटेगरी में डाल देते हैं, माइनस एम नहीं है, प्लस एम है। मैंने क्या कहा था, सिस्टम से जो एटम अटैच्ड है उस एटम के पास लोन पेयर है कि डबल बॉन्ड, ये चेक करो। तो एटम के पास तो लोन पेयर है तो फिर तो ये प्लस एम हुआ, बाजू वाले के पास डबल बॉन्ड है कि ट्रिपल बॉन्ड है वो तुम्हारा कंसर्न नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो अभी बताओ यहाँ पे ये जो लोन पेयर्स है, ये लोन पेयर्स इस तरफ भी आ सकते हैं, कॉन्जुगेशन इसकी पॉसिबल है रिंग के तरफ, बिल्कुल पॉसिबल है conjugation on ring side. But ऐसा भी तो हो सकता है कि देखो सिंगल सिग्मा, हम्म, ये देखो sigma lone pair, sigma double और आपका अगेन लोन पेयर, तो इसका मतलब तो यहाँ पे भी कॉन्जुगेशन पॉसिबल है, बिल्कुल। इस बार कॉन्जुगेशन राइट हैंड साइड मतलब उसके खुद के ग्रुप में भी पॉसिबल है। ऊपर वाले केस में क्या हो रहा था कि कॉन्जुगेशन सिर्फ और सिर्फ रिंग के तरफ थी, यहाँ पे रिंग की तरफ भी हो सकती है और आप लोगों के क्या कह सकते हैं ग्रुप की तरफ भी हो सकती है। तो ऐसे केस में अब मैं ये कहूँगी कि जो ऑक्सीजन के ऊपर का जो ये बेचारा लोन पेयर है, अब ये क्या हो चुका है, बंटवारा हो चुका है इसका, ये इलेक्ट्रॉन क्या है अभी डिस्ट्रीब्यूट हो चुका है, मतलब असमंजस में है ये कि यार मैं रिंग के पास जाऊँ कि मैं इसके पास जाऊँ, हो सकता है मैं रिंग के पास जाऊँ, हो सकता है मैं इसके पास जाऊँ। तो रिंग के पास जाने की उसकी जो प्रोबेबिलिटी है वो कितनी हो चुकी है, वन बाई टू, और राइट साइड में जाने की उसकी प्रोबेबिलिटी भी कितनी हो गई है, वन बाई टू। बट ऊपर वाले केस में ओ एच जब था तब रिंग के पास इलेक्ट्रॉन्स के डीलोकलाइज होने की प्रोबेबिलिटी कितनी थी, प्लस वन। पूरी तरीके से हंड्रेड परसेंट वो वहीं जाएगा और कहीं जाने का उसके पास ऑप्शन भी नहीं है। तो इन that case, ऐसे केस में अगर आपके पास कल को कोई पूछे कि किसका प्लस एम यानी कि किसकी वजह से रिंग को ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स मिल रहे हैं, तो ऑब्वियसली आप लोगों को प्लस एम यानी कि रिंग को उसकी वजह से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स मिल रहे हैं जो कि विदाउट आपका शेयरिंग वाला है, जो अपने इलेक्ट्रॉन्स का कहीं बंटवारा नहीं कर रहा। लेकिन अगर कोई ग्रुप अपने इलेक्ट्रॉन्स को लेफ्ट राइट टॉप बॉटम अगर शेयर कर रहा है तो उसके इलेक्ट्रॉन्स की वजह से या उस ग्रुप की वजह से जो प्लस एम क्रिएट होगा वो कंपैरेटिवली कैसा क्रिएट होगा, कम क्रिएट होगा, ठीक है। तो प्लस एम क्या है या माइनस एम क्या है, इसके बारे में हम ऑलरेडी बापरे बातचीत कर चुके हैं। कॉन्जुगेशन क्या होती है ये भी हम पढ़ चुके हैं। अब ये जो मेसोमेरिक इफेक्ट है, ये मेसोमेरिक इफेक्ट की एप्लीकेशंस क्या है? जैसे मैंने ये कहा कि इंडक्टिव इफेक्ट की एप्लीकेशंस हैं, वैसी मेसोमेरिक इफेक्ट की एप्लीकेशंस हैं। कॉन्जुगेशन की एप्लीकेशंस तो मैं लास्ट क्लास में ही बता चुकी हूँ, बट अभी हम लोग फिलहाल इस चीज़ को एक इंट्रोडक्टरी लेवल पर ही रोकेंगे। पहले हम लोग कल की क्लास में आप लोगों का हाइपर कॉन्जुगेशन क्या होता है ये फेनोमेना सीखते हैं, ठीक है। उसके बाद स्टेरिक हिंड्रेंस क्या होता है ये सीखेंगे, और उसके बाद रेजोनेंस किस तरीके से अलग-अलग रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनाए जाते हैं ये सीखेंगे। और हाइड्रोजन बॉन्डिंग वैसे तो मैं तुम्हें पढ़ा चुकी हूँ, बट, uh, स्टिल हाइड्रोजन बॉन्डिंग मैं एक बार फिर से पढ़ा दूंगी। ये टोटल चार चीज़ें सीखेंगे। क्या? आपका हाइपर कॉन्जुगेशन, उसके बाद आप लोगों का स्टेरिक हिंड्रेंस, एस आई आर कहते हैं उस, मतलब कहते हैं स्टेरिक हिंड्रेंस वाला पार्ट, फिर रेजोनेंस और हाइड्रोजन बॉन्डिंग। ये चार फिनोमेना पढ़ने के बाद हम लोगों को क्या सीखना है, आप लोगों का रिएक्शन इंटरमीडिएट्स क्या होते हैं, और आफ्टर स्टडिंग रिएक्शन इंटरमीडिएट्स हम लोग किसमें मूव करेंगे, एप्लीकेशन ऑफ आप लोगों के ऑल this studies, जितना भी आपने पढ़ा उस सारी पढ़ाई का क्या कहते हैं निचोड़, ठीक है। तो अभी इस चीज़ को यहाँ पे रोकते हैं, अभी कल हम लोग इसके आगे कंटिन्यू करते हैं, ठीक है।